अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? मैं हूं आपको दोस्त Hakeem Fraz और मैं हाजिर हूं एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, थंबनेल आप लोगों ने देखी देख ही लिया होगा कि भाई आज की वीडियो किस चीज़ के ऊपर होनी है। तो सबसे पहले तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब करने के आप लोगों को फ़ायदे बहुत मिलेंगे, ठीक है। तो ये मैं एक माजून बना रहा था, ठीक है, और आज हम सबसे पहले मैं आपसे दो से चार मिनट बात करना चाहूँगा, माजून के बारे में भी समझाऊँगा, ठीक है, और इसको कैसे बनाना है ये भी बताऊँगा, ठीक है, किन लोगों पे काम करेगा ये भी बताऊंगा। लेकिन रिक्वेस्ट है कि पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। और Hakeem Fraz नाम है मेरा, तो आप लोग टाइम से कभी भी अगर चैनल चले जाता है तो आप हाँ यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो Hakeem Fraz, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसा आदमी मैं आपको बता देता हूँ आज की वीडियो किन चीज़ों के ऊपर होने वाली है, कौन लोग इस नुस्खों को खा सकते हैं। देखिए, नुस्खों पर बहुत काम चल रहा है, ठीक है, बहुत सारे नुस्खे हैं जिन पे काम चालू है। टाइमिंग की दवा है, टाइमिंग तनाव दोनों की दवा है, लिंग के लिए तैयार तिला तैयार किया जा रहा है। ये भी लिंग के लिए आ, ते, वो तिला जो मटके वाला तिला है मैं तैयार करता हूँ, ज़मीन वाला तिला, वो तैयार किया जा रहा है। ये भी एक तरह का माजून है। ये माजून साठ पैंसठ साल वालों के लिए, ये माजून चालीस साल से नीचे वालों के लिए, ठीक है। अब ये माजून ऐसा काम करेगा, वीरों को टाइट भी कर देगा, वीरों को गाढ़ा भी कर देगा, सारी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। अब बात करते हैं हम थोड़ा सा दो मिनट जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ, बहुत ज़रूरी है आपके लिए। नहीं समझोगे तो कहते हो ना कि भाई दवाइयाँ काम नहीं करती हैं, है ना। ये पेट लीवर मैदा मसाना समझा रखा है, उसकी बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उस पर बात करते हैं। तो दोस्तों, बात थोड़ी बहुत मुझे करनी थी आप लोगों से। देखो, नुस्खे आपको कहीं भी मिल जाएंगे, और पहली बात जो मैं नुस्खा आप लोगों को देखता हूँ, बताता हूँ, बनाता हूँ, उनकी कदर करो, ठीक है भाई। वरना यही नुस्खे कोई वेद, किसी वेद से कभी भी कोई भी नुस्खा कोई वेद से वेद लेगा, ठीक है, तो या तो उसको कोई बहुत अच्छा तोहफा देगा या उससे लाख डेढ़ लाख रुपए से नीचे बात ही नहीं करेगा। कोई हकीम किसी हकीम से कोई नुस्खा लेता है, भाई नुस्खे की कदर, वो कहता है ना भाई सोने की जो कदर है वो सुनारी जाने का कबाड़ी को नहीं पता। बच के आज के आज के दौर में कबाड़ी भी मतलब लगा रहता है बेचारा, ठीक है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन फिर भी एक समझाने वाली बातें हैं, जिसकी जिस चीज़ की ज़रूरत जहाँ है वहाँ करो। अब आजकल के जो मरीज़ है, बहुत सारे मरीज़ कामयाब ही की तरफ नहीं बढ़ पा रहे, दवाइयाँ खा रहे लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा, दवाइयाँ खा रहे लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा। वजह क्या है कि देखो, जब वो हकीम के पास जाते हैं तो उसको परेशान करते हैं, यानी उसको सोचने का मौका ही नहीं देते हैं। ये तो पहली बात तो उनको ये समझना चाहिए कि भाई हकीम जो है वाकई वो हकीम है या सिर्फ वैसे ही वाला मामला है, ठीक है, इस चीज़ को भी समझे। देखो, नुस्खे आपको कहीं भी मिल जाएंगे, लेकिन काम कहाँ करेंगे वो मैं आपको बता दूंगा। नुस्खा आपको कोई भी दे देगा, यूट्यूब भरा पड़ा है नुस्खों के से, किताबें भरी पड़ी नुस्खों से, लेकिन कब कहाँ कौन सा नुस्खा काम करेगा इस चीज़ की पहचान करनी ज़रूरी है। पेट में दर्द है तो पैरासीटामोल खानी है, या गैस बननी है तो भी पैरासीटामोल खानी है, ठीक है। तो भैया ये चीज़ समझ लेना बहुत ज़रूरी होता है। बना रहा हूँ तिला, और ऐसा तिला बन रहा है कि भाई बाहर आप ये समझ लो तिला वो बन ही नहीं सकता। बहुत मेहनत का मशक्क़त वाला काम है। आप लोग ब्रांडी देख रहे होंगे, भैया हकीम जी, अरे भैया मैंने ये रख रखा है तिला बनाने के लिए, ठीक है, इसमें तिला बनाता हूँ मैं। ऐसा नहीं कि जड़ी बूटी कूटी और भैया कढ़ाई में डाल के तेल बना दिया, बस लो जी लिंक पे लगाओ और कामयाबी, ठीक है, ऐसा नहीं है।
बनाया था मैंने, क्रीम बना रखी थी मैंने ठंड के लिए, ख़त्म हो चुकी है। इतना बेहतर रिजल्ट मिल रहा है, क्या बताऊँ मैं आप लोगों को, बहुत बेस्ट रिजल्ट मिल रहा है उसका, ठीक है। ये तो है कि भैया एडिटिंग मुझे कुछ खास करनी नहीं आती, ना ही मुझे कुछ करना आता। मेरा जो मैनेजर है वो ऑलरेडी बेचारा पहले ही मसरूफ़ है, कुछ दिक्कतें वगैरह चल रही हैं, वरना मैं जो लोग ठीक हो रहे हैं और जो लोग ठीक नहीं हो रहे हैं उनकी रिकॉर्डिंग भी सुनाता, जो लोग ठीक हो रहे हैं उनकी रिकॉर्डिंग भी सुनाता, लेकिन बहुत से लोग परमिशन देते हैं, बहुत से लोग नहीं देते, ठीक है। तो मैं ये नहीं कहता मेरे पास सौ मरीज़ आने वाले सौ कामयाब हो जाते हैं, सौ आए सत्तर कामयाब हुए, तीस नहीं हो पाए। और वो तीस पता है कौन होते हैं? वो लोग होते हैं जो कहते हैं जी दस दिन में ऐसा चाहिए, ठीक है। मतलब आदमी को काम करने ही नहीं देते हैं। अगर एक महीना मैंने बोल दिया भाई एक महीने में आप ठीक हो जाएंगे, कोशिश रहेगी इंशाल्लाह, ठीक है, तो वो बंदा एक महीने बीस दिन पहले ही ना क्या करना, उंगली करने लगता है जी अब तक क्यों नहीं हुआ। अरे भैया पहले ही दिमाग आदमी ने अगर बना लिया है कि होगा कि नहीं होगा, तो दसियों साल दवाई खा ले, होगा ही नहीं, लिख के दे रहा हूँ। क्योंकि दिमाग जो है ना बहुत बड़ा न्यूरो सिस्टम इसके अंदर चल रहा है, जैसा आप सोचोगे वैसा ही हार्मोन्स रिलीज करेगा, और ये जो हार्मोन है ना इन सारी दवाइयों पर भारी पड़ जाएगा। लाख रुपए की दवाई होगी ना उन पर ही भारी पड़ जाएगा वो जो हार्मोन है, ठीक है भाई। तो पहले पॉजिटिव रहो, और पॉजिटिव का मतलब ये नहीं कि भाई सिर्फ बातों वाली पॉजिटिव, रह के दिखाओ भाई तो मामला बने। तो ये थोड़ी सी बात थी भैया। अब किसी भी डॉक्टर के पास जा रहे हो, उसने आपको बोल दिया दवा लिख के दे दी कि ढंग से बात भी नहीं करेगा यार, पहली बात तो डॉक्टर तुमसे बात भी नहीं करेगा, दवा लिखता रहेगा, आप खाते रहोगे, दवा लिखता रहेगा, खाते रहोगे, आप उससे सवाल नहीं करोगे। वर लेकिन वहीं पर किसी वेद हकीम के पास जाते तो उसके में उंगली करने लगते हैं, वो बेचारा परेशान हो जाता है, सोचता है अब क्या करे, ये भाग जाएगा, उसके चक्कर में लगकर वो बेचारा वो भी खंड, वो भी बेचारा दे कर क्या करेगा वो, ठीक है। तो ये दिक्कतें होती हैं। और आदमी को पहली बात तो जो वेद सही वेद हकीम होगा वो ऐसा कोई काम ही नहीं करेगा, ठीक है। तो बात करते हैं आज के नुस्खे के ऊपर, जो कि बहुत शॉर्ट फॉर्म में बता दूंगा। तिला फास्फोरस, जो कि मैं बहुत वक्त से बनाता आ रहा हूँ और काफ़ी लोगों को उससे फ़ायदा भी हो रहा है। शिंगरफ एक तोला, जमाल गोटा बारह अदद लेना है, ठीक है। संखिया सुम्मुल फार जिसको बोला जाता है, लेना आपको सिर्फ दो ग्राम, ठीक है। बीर बहुटी एक तोला लेना है, ठीक है। और इन सारी चीज़ों को खरल करके मक्खन आपको लेना है लगभग एक डली, जो छोटी वाली आती है वो डली लेनी है, और इसमें डाल के खरल करना है, इसकी पूरी क्रीम बना लेनी है। इतना खरल करना है कि पूरी तरह एक दूसरे में जज्ब हो जाए। और थोड़ा सा लेकर लगाओ लिंग के ऊपर तो आपको हो सकता है दाने वगैरह निकलेंगे, ठीक है। तो उसको ठीक करने के लिए आपको देखो, अब ये तिला, यही दिक्कत आ जाती है ना भाई, कोई भी अब ये तिला बनाए तो एक बार मेरे से भाई मशवरा ज़रूर कर ले, उंगली बाजी अकेले ना करे। ये नॉर्मली आप लोगों के लिए एजुकेटेड एक नॉलेज पर्पज़ के लिए ये सारे नुस्खे बताए जाते हैं, ठीक है। खुद हाथ ना डालें, सारी ही चीज़ें जहरीली और ख़तरनाक होती हैं, ठीक है। ये जो तिला बनाऊंगा लाइव बनाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा, इसीलिए कहता हूँ बार बार चैनल को सब्सक्राइब करो, सिर्फ इसलिए नहीं कि भाई सब्सक्राइब करो, सीखने के लिए, समझने के लिए। नुस्खे बहुत मिल जाएंगे, बहुत पड़े हुए हैं, लिख दो लिंक यूट्यूब के ऊपर कि लिंग बड़ा करने का नुस्खा, हज़ारों मिल जाएंगे आपको। लेकिन अब हज़ारों में से उम्मीद है कि नौ सौ निन्यानवे तो काम ही नहीं करेंगे, और उस एक तक पहुँचने के लिए नौ सौ निन्यानवे को आजमाना पड़ेगा, वो तुम्हारे बस की नहीं है, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। आज के लिए सिर्फ इतना ही, बताना बहुत कुछ था लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है। कोशिश करूँगा अगली वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर कर पाऊँ।